हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी नई वीडियो पे। तो दोस्तों Realme 9 5G Speed Edition के अंदर जो हीटिंग इश्यूज़ आ रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा लोग इससे इरिटेट हो चुके हैं। और मेरे पास भी दोस्तों यहाँ पर Realme 9 Speed Edition है और मैं समझ सकता हूँ कि दोस्तों आप लोग अभी क्या इशू फेस कर रहे हैं और आप कितना परेशान हो चुके हैं। इस फ़ोन ने दोस्तों सच में काफ़ी लोगों को इरिटेट कर दिया है। इस फ़ोन के प्रोसेसर को देख के काफ़ी ज़्यादा लोगों ने यहाँ पर इस फ़ोन को लिया था, ख़रीदा था, क्योंकि दोस्तों seven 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 eight G जो प्रोसेसर है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस ला के दे सकता है। तो दोस्तों इसको देखते ही लोगों ने इस फ़ोन को ख़रीद लिया और गेमिंग जब उन्होंने करी तो दोस्तों यहाँ पर एक पॉपअप आता था कि your phone is too hot, और अभी भी आता है दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा इशू यहाँ पर हो चुका है गेमिंग के अंदर, क्योंकि दोस्तों यदि आप गेमिंग करते हैं और एकदम से गेम यहाँ पर बंद होके होम पेज पे आ, आ जाता है और दोस्तों एक पॉपअप आता है कि your phone is too hot. दोस्तों इस इशू की वजह से काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पर परेशान हो चुके हैं, गेमिंग में काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट उनको हो रहा है। तो दोस्तों इसके लिए मैं आज एक सॉल्यूशन लेके आया हूँ, क्योंकि दोस्तों मैं भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गया था इस इशू से लेकर। तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा मुझे इशू आता है और और दोस्तों गेम गेमिंग से ज़्यादा जो इशू आता है, क्योंकि मैं क्या है एक गेम प्ले करके अपने यूट्यूब चैनल पे मैं अपलोड करता हूँ। तो दोस्तों इसके अंदर ये इशू आता है कि यदि मैं उस वीडियो को अपलोड करूँगा यूट्यूब के ऊपर अपने सेलुलर नेटवर्क से, यानी खुद के डाटा से, तो दोस्तों फ़ोन केवल यदि मैं दो तीन वीडियो एक साथ अपलोड पे डालूंगा ना, तो दोस्तों एकदम से ही मतलब फ़ोन हीट भी नहीं होता है, केवल वार्म होता है। ऐसा नहीं होता कि फ़ोन कुछ ज़्यादा ही हीट हो गया, तो एकदम से एक पॉपअप आता है कि your phone is too hot और जो टास्क है वो रुक जाता है। दोस्तों ऐसा ही होता है, आप यदि गेम खेल रहे हैं तो दोस्तों उस समय आपका फ़ोन इतना ज़्यादा हीट नहीं करेगा। आप बैक पैनल पे चेक करना, आप हाथ लगा के देखना दोस्तों, इतना ज़्यादा ये फ़ोन हीट नहीं करता है बस, लेकिन एक पॉपअप आता है कि your phone is too hot, जबकि ऐसा नहीं है। तो दोस्तों या तो मेरे ख्याल से एक बग है या कोई एक इशू है। और ज़्यादातर लोगों का यही कहना है कि दोस्तों जो नया अपडेट अभी आया है रियलमी थ्री का, रियलमी थ्री you आई का, तो वो सबसे ज़्यादा उसकी वजह से यहाँ पर इशू आया है, जो एंड्रॉयड ट्वेल्व का जो यहाँ पर अपडेट आया है उसके बाद से। दोस्तों अपन को तो अभी जो नया अपडेट आएगा उसका वेट करना है, लेकिन अभी के लिए मैं आपको एक सॉल्यूशन दूंगा, दो सॉल्यूशन दूंगा मैं आपको। आ, ये आ, हो सकता है कि उससे आपका जो जो Heating Issue आ रहा है इसमें थोड़ा सा अफेक्ट हो सके। बाकी परमानेंट सॉल्यूशन मैं इसको बोल नहीं सकता हूँ, क्योंकि मैंने खुद ने ट्राई किया है, थोड़ा इशू कम तो हुआ है लेकिन परमानेंट ख़त्म नहीं हुआ है। तो दोस्तों पहले इशू को यहाँ पर बात कर लेते हैं। पहले मैं आपको दिखा दूँ कि मेरा फ़ोन भी यहाँ पर Realme nine five G speed edition है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। आ, ये यहाँ पर डिवाइस का नेम भी है और मेरा जो प्रोसेसर है आप जैसा कि देख पा रहे हैं seven seven eight G octa core processor है, आठ जी बी रैम वाला ये वर्जन है। अब दोस्तों यहाँ पर सॉल्यूशन की बात करते हैं, क्योंकि इस सॉल्यूशन के लिए मैंने जो रियलमी नाइन के सॉरी जो रियलमी स्टोर के जो हेल्प सेंटर है, मैंने वहाँ पर कॉल पे बात करी है और उनसे मैंने सॉल्यूशन मांगा है। मैंने दो तीन बार कॉल पे बात करी है ताकि मैं आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा सकूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स पे जाना है और यहाँ पर जो आपकी सेटिंग्स है इसको रीसेट करना है। इस इससे आपका फ़ोन रीसेट नहीं होगा, आपकी बस जो सेटिंग्स आपने की हुई है, जो मॉडिफिकेशन आपके फ़ोन में आपने करे हुए हैं, बस वो पहले जैसे ही हो जाएंगे। बाकी सब कुछ यहाँ पर जो फ़ोन का डाटा है वो यहाँ पर आपके पास अवेलेबल रहेगा। तो दोस्तों एक तो ये सेटिंग आपको करनी है। यदि इससे भी आपको सॉल्यूशन नहीं मिलता है तो दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, मैंने खुद ने ये ऑब्जर्व करी है कि यदि मैं कुछ चीज़ें यहाँ पर अपलोड करता हूँ, यदि मैं कुछ चीज़ें अपलोड करता हूँ मेरे फ़ोन में, जैसे कि खुद के डाटा से, यदि खुद के डाटा से मैं कुछ टास्क कर रहा हूँ या वीडियो पे यूट्यूब चैनल पे जाके मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, तो दोस्तों फ़ोन थोड़ी सी देर में ही हीट मतलब एक हीटिंग का जो पॉपअप है वो यहाँ से आ जाता है और जो टास्क है वो रुक जाता है। तो दोस्तों इसका सॉल्यूशन ये है कि यदि आप गेम खेलें या कोई टास्क कर रहे हैं, जब भी आपको Heating Issue आता है तो आप वाईफाई पे कनेक्ट करके इसको खेलें। किसी भी दूसरे फ़ोन का आप हॉटस्पॉट ऑन कर लीजिएगा और वाईफाई पे कनेक्ट करके टास्क करना। मैं गारंटी देता हूं दोस्तों आपका फ़ोन उस समय हीटिंग पॉपअप नहीं आएगा, क्योंकि मैंने तो फेस किया है कि नहीं आता है। जब भी मैंने, मैं पाँच छः वीडियो अपलोड कर देता हूँ एक साथ में वाईफाई के ऊपर और फ़ोन को कुछ होता ही नहीं है। लेकिन सेलुलर नेटवर्क पर यदि मैं एक भी वीडियो अपलोड करूँगा ना तो दोस्तों फ़ोन एकदम से टास्क रोक देता है और पॉपअप यहाँ पर आ जाता है। और गेमिंग के अंदर भी सेम यही मैंने फेस किया है। यदि सेलुलर नेटवर्क से मैं करूँगा तो दोस्तों Heating Issue आते हैं, मतलब फ़ोन गर्म नहीं होता है, लेकिन जो बग है इसके फ़ोन का वो आता है और पॉपअप वाप-, वापस से यहाँ पर जो फ़ोन जो गेम है वो रुक जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको गेमिंग के टाइम भी हॉटस्पॉट ऑन करके वाईफाई पे कनेक्ट करके गेम खेलना है जब तक नया अपडेट नहीं आता है। नए अपडेट में आपका जो प्रॉब्लम है ये सो-, ये सॉर्ट आउट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये रही वीडियो। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना। मैं आगे भी इस फ़ोन से रिलेटेड वीडियो लाता रहूँगा।